दुनिया में ऐसे कई रेलवे स्टेशन हैं जहां पर भूतों के मौजूदगी की चर्चा आय दिन होते रहती है इन भूताय स्टेशनों पर कई लोगों की मौत भी हो चुकी है इस कारण से लोग भी इन स्टेशनों पर जाने से कतराते हैं इन हॉंटेड रेलवे स्टेशनों पर किसी को भूत नास्ता दिखाई देता है तो किसी को लाल कपड़े पहनी लर्की दिखाई देती है इतना ही नहीं, कई स्टेशनों पर तो इन भूतों को देखने के बाद लोगों की मौत भी हो चुकी है दोस्तों आप देख रहे हैं मानो या ना मानो जहां हम आप सभी के लिए अद्भूत, अविश्वस्टनिये और अकल्पनिये कहानिया लेकर आते हैं आज हम आपको दुनिया वर के ऐसे दस रेलवे स्टेशनों के बारे में बताने जा रहे हैं जहां भूतों का बसेरा है और लोग जाने से डरते हैं मेंसे कई स्टेशनों को तो इसी कारण से बंद भी कर दिया गया है सिंगापोर का ये स्टेशन सबसे ज़्यादा फेमस है इसे स्टेशन को विसान टेंग की कबड़ पर बनाया गया था इसे स्टेशन का उदगाटन 1987 में किया गया उने 1990 की बात है एक दिन ट्रेन से उतरी एक महिला को ये एहसास हुआ कि उसे किसी के हाथों ने घेड लिया है वहीं यहां काम करने वाले एक कर्मचारी को भी पटरी पर ताबोत चलता दिखाई दिया कुछ लोगों को यहां पर पज्चाब भी सुनाई दिये इसी कारण से लोगों ने यहां आना जाना बंद कर दिया स्टेशन नमबर दो मैक्वेरी फिल्ड्स रेलवे स्टेशन आस्ट्रेलिया में सिड्नी के साउथ वेस्ट निउ साउथ वेल्स में इस्थित है ऐसा कहा जाता है कि यहां देर रात को एक जवान लड़की का भूत घूमता नजर आता है कुछ लोगों ने इसके चिलाने की आवाज भी सुनी है वो खून से लत्पत रहती है और जोर जोर से डांस करती है इस्टेशन नमबर तीन पेंटियोनेस मेट्रो स्टेशन मेक्सिको यह स्टेशन दो कब्रिस्तान के पास बना है पेंटियोनोस और टेकूबा स्टेशनों के बीच सुरंग से जब ट्रेन गुजरती है तो दिवारों पर भूतों द्वारा दस्तक दी जाती है जब भी कोई इसके पास जाने की कोशिस करता है तो वह गायब हो जाता है ट्रेन इंजिनियरों को हमेशा एक वेक्ति की आवाज सुनाई देती है इस्टेशन नमबर चार ग्लेन इडन रेलवे स्टेशन न्यूजिलेंड ये इस्टेशन पस्चिम आउकलेंड न्यूजिलेंड में स्थीत है जो एक कप्रिस्तान के पास है 11 जन्वरी 1924 को इस्टेशन पर काम करने वाले एक वरकर एलेक मैकफार्ड लेन की उस समय मौत हो गई थी जब एक गुजर्ती ट्रेन का हुक उसकी आँखों में घुश गया था तभी से इस वरकर की आत्मा प्लेटफॉर्म पर मटराती रहती है वो हमेशा ग्रेक रंग के कोट में नजर आता है इस्टेशन नमबर पांच वाटर्फरंट इस्टेशन कनाडा कनाडा के गैस टाउन में बना वाटर्फरंट इस्टेशन को 1915 में बनाया गया था लेकिन अब इस इस्टेशन को सहर की सबसे डरावनी जगा माना जाता है 1920 के दोरान एस्टेशन के गाड को प्लेटफॉर्म पर एक महिला डांस करती नजर आई थी जैसे उसने उस महिला के पास जाने की कोशिस की वो अचानक गाइब हो गई इसी तरह एक अनकरमचारी को भी सफेद कपड़े में एक महिला डांस करती हुई नजर आई इसके बाद से यहाँ लोगों ने आना जाना बंद कर दिया इस्टेशन नमबर 6 यूनियन इस्टेशन फिनिक्स, USA 1905 तक ये इस्टेशन सीटी का एक महतपुर्ण रेलवे स्टेशन माना जाता था लेकिन सीटी में एरपोर्ट बन जाने के बाद इस्टेशन को 1955 में बंद कर दिया गया इसके बाद यहाँ काम करने वाले एक करमचारी को इस्टेशन पर चहल कदमी करता भूद दिखाई दिया था एस्टेशन की देखरे करने वाले डूडले वेलडर्ण का कहना है कि एक दिन अचानक किसी ने उसके सिर पर मारा लेकिन उसे दूर दूर तक कोई दिखाई नहीं दिया इसे एरलेंड का सबसे बड़ा इस्टेशन माना जाता था जिसे 1941 में दूसरे विश्चुयूद के दोरान बम से उळा दिया गया 2011 में दुबारा इस श्टेशन को तयार किया गया लेकिन इस श्टेशन पर एक सैनिक का भूत हमेशा चलता दिखाई देता है बात में इस श्टेशन को बन्द कर दिया गया इस्टेशन नमबर आठ एडिस कॉम्बी रेलवे स्टेशन एंगलैंड ये रेलवे स्टेशन 2001 में गिरा दिया गया क्योंकि 1900 के प्राड़म में इस लाइन पर एक ट्रेन ड्राइवर मारा गया था इस भूत की परचाई अक्सर लोगों को नजर आती थी जब इसे स्टेशन को तोड़ा गया तब भी ये परचाई दिखाई दी थी संगाई का ये रेलवे स्टेशन एक समय बहुत ज्यादा मसूर था लेकिन अचानक इस स्टेशन से लोग गायव होने लगे प्लेटफॉर्म पर चलने वाले नौ लोगों की अचानक मौत हो गई ऐसा कहा जाता है कि एक हाथ आता है और लोगों को मार देता है कहते हैं एक लड़की ने यहां आत्महत्या कर ली थी इसके बाद रोज रात को उसके चीखने चिलाने की आवाजे स्टेशन पर सुनाई देने लगी कुछ लोगों ने जब अपनी आप बिती सुनाई तो इस स्टेशन को बंद कर दिया गया इस्टेशन नमबर दस बेगुन को डोर रेलवे इस्टेशन भारत बेगुन को डोर कोलकाता से 161 किलोमीटर दूर एक गाउं है यहां के इस्टेशन पर रेलवे वरकर ने किसी को देखा और दूसरे दिन ही उसकी मौत हो गई यहां रहने वाले लोगों का कहना है कि सफेद सारी पहनी एक महिला कभी पट्रियों पर तो कभी प्लेटफॉर्म पर दौरती है कई बार उसके पास जाने की कोशिस भी की गई लेकिन वो गाइब हो जाती है और अब यहां जाने से लोग डरते हैं दोस्तों अगर आपको यह जानकारी अच्छी लगी हो तो लाइक, सेर और सब्सक्राइब करना ना भूले और अपने अनुभवों को कमेंट जरूर करें